स्वाथ्या यह पारम्टावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावादावा खुश्बू प्रतिक मोदी, आसिस्टन प्रफेसर संस्कृत, आपनों हार्दिक स्वागत करूँ छू। मित्रों प्रथम वर्ष बिये ना अभ्यासक्रम मा, जे समाविष्ट थायलू छे, ते संस्कृत फरज्जियात विशय ना पेपर एक मा, आपने संस्कृत नाट्यों नो परिचय मेळवानों छे। अने कालिदास, भवबूती, हर्षवर्धन, बगेरे कवियों ना जीवन नो परिचय मेळवी ने, तेमनी कृतियों नो टुकोमा अभ्यास करवानों छे। तो मित्रों, आजे आपने प्रस्तुत पेपर ना विबाग एक नो अभ्यास करीशू। तेमा सव प्रथम संस्कृत नाट्यना भवनी माहिती मेळवीशू। संस्कृत नाटक नो विकास चोईशू। अने त्यार बाद किटलाक नाट्यकारों नो परिचय मेळवीशू। मित्र संस्कृत साहित्यमा वेद थी शरूकरीने आज सुधी अनेक क्रूतियों लखाई गई छे। आक्रूतियोंने रजू करवानी रीते तेना कुल बै प्रकारों पाडी श्रकाई। प्रथम छे ध्रश्यकाव्य। जे साहित्यक्रूति अभीनई, संगीत अने समवाद एटले के वातचीत द्वारा रजू करवामा आवे छे। जेने आक्थी जोईने औने कांथी साम्बणीने मानवामा आवे छे। तेने द्रश्यकाव्य कहवाई छे। अने बिजो प्रकार्चे श्रव्यकाव्य। आबे प्रकारों पई की द्रश्य प्रकार माटे मोटे भागे नात्य, नाटक के रूपक एवो श्रब्द वप्राय छे। साहित्यना बधाज प्रकारों मा नात्यक के नाटक सोथी वधारे रमणिय प्रकार छे। मातेज कहवायू छे के काव्येशु नाटकम रम्यम। विद्याथी मित्रो नाटिय के नाटक ए भजवानी कला छे। बनी गयली घटनाओ के जेमा सुख अने दुख बनने होई छे। तैने अभिने द्वारा रंग मंजबर रजु करवामा आवे छे। नाटिय ए त्रणे लोक एटले के स्वर्ग, प्रुथवी अने पाताड लोक ना भावो तेमज साते ध्वीप एटले के आखी प्रुथवी ना लोको ना जीवननू अनुकरण छे। आम नाटिय अनुकरण नी कला छे। हवे संस्कृत साही त्यमा जुवामर ता नाटको ने जोई ने प्रश्न थाई। के सवथी पहलू नाटक क्यारे भजवायू हशे। क्या भजवायू हशे। ते कौने भजवी हशे। तेनु स्वरूप केउं हशे। मित्रो नाटक ना विवीद प्रकारों एटले के एकांकी, भाण, प्रक्रण, वगेरे केवी रिते विक्स्या हशे। आ अंगे बरत्मोनीना नाट्य शास्त्रमा पण स्पष्टता करवामा आवी छे। तेमाज विद्वानों ए पण उन्डू चिंतन करीने जुदा जुदा अभिप्रायो रजू कर्या छे। जेने समझवानों आजे अपने प्रयतन करिये। मित्रो विद्वानों ए जे विविदू मतो रजू कर्या छे। तेमा सव प्रथम आवे छे परंपरा गत मत अथवा द्यूलोक वाद। बरत मुनी ए रचिल नाट्य शास्त्र ए नाट्य सिध्धांतनों सव थी बुराणों ग्रंत छे। जेमा नाटकनी उत्पति दैवी छे एम दर्शाव्यू छे। नाट्य शास्त्र ना एक उपाख्यानमा नाटकनी उत्पति वनवता लख्यू छे। के सती युगमा बधा जीवो खुब दुखी हवा थी तमने मनों विनोधना साधननी जरूर्ण न हती। परंतु त्रेता युगमा संसरमा दुखो शरू थै गया। आथी देवो औने दानवोय ब्रह्मा पासे जहिने विननती करी के हे पिताम अमने एवू कोई रमकलू आपो के जे अमारू मनोरंजन करे अने तैनली दे अमे थोड़ा समय माटे अमारा सांसारिक दुखो ने पन भूली जये। आसामडी ब्रह्मा ए थोडो समय ध्यान धर्यू। तैमने लोको ना मनोरंजन माटे नाट्य वेद प्रगट करेू। नाट्य वेद रचवा माटे तैमने रुग वेद माथी पाथिय, यजूर वेद माथी अभीनै, अथर्व वेद माथी रस, अने साम वेद माथी संगीत शंकर अने विश्णू पन नाट्य वेद नी रचनामा ब्रह्मा नी मददे आव्या। शंकर ए तांडव नुत्य अने पार्वती ये लास्य नुत्य उमेरिू। विश्णू ये पन नाट्य ना प्रभाव माटे अनिवारिय एवी चार वृत्तियों उमेरी, तैने कलाथी पूण करी दितू। आम त्री मूर्ती देवोय मलीने आ नाट्यकलाने प्रचलीत करी। जे पांचमो नाट्य वेद कहवायो। ब्रह्मा ए बरत्मुनीने आ नाट्यकला मर्त्य लोक एटले के प्रुत्वीमा लईजवानू काम सौपि। नाट्यकला बजहुता शिखवा ब बरत्मुनीने अपसराव शौपि। बरत्मुनी ए प्रुत्वीलोक पर आ नाट्य वेदने आधारे नाट्य शास्त्रनी रचना करी। सर्व प्रथम इंद्र द्वज पर्व प्रसंगे त्रिपूर्दा अने समुद्र मन्थन आ बे नाटको भचवाया हता। जे मादानोय उफान मचावय। ए पची देवोना स्थापती विश्व करमाय आ नाट्यकलाने भजवा माटे रंगभवन बांधी आपय। आर इद्दे नाटकनी उत्पत्ती थाई। मित्रो आ परंपरा गत मत पर्थी जणाय चे कि नाटक माँ पहले थी जुस्त्री पुरूशो बनने अबिनाय करता अने कोई महत्वना प्रसंगे नाटको भजवाता हता। मित्रो परंपरा गत मत जोया पची आपने बिजो मत जोये जेमा वैदीक यगन अने अनुष्ठान माथी नाट्यन उद्बव दर्शावयो चे। नाट्यस्वरूप अने वैदीक यगन वच्चे गण अनिबदी समानता चे। महाभारतना अनुष्ठासन पर्वमा राजा दिलीपना यगन नुवणन छे। जेमा वणव्युचे के यगनमा बनावेल स्तंबनी चारे बाजु इंद्र वगेरे देवो अने घंदर्वो नुत्य करता हता। अने विश्वा वस्तुए तेमा वीन वगाडी हती। यगनमा मात्र कर्मकांडद नोता थता। पन लोकुनी कला औने रचनात्मक शक्तिनू पन प्रदर्शन करवामा आउतु हतु। यजूर वेदनात रिजा आध्यायमा कहिू छे कि यगनमा गावा माटे शैलूस औने नाचवा माटे सूतने वुलावामा सुत्रों मा पन वणन छे कि पित्रू मेग यगनमा नूत, घीत अने वाजिन्त्रों वगाडाता। मंत्रों ना पाठ वखते हाथनू हलन चलन पन शरीन नो अभिनयच कही शकाई। आम वैदिक यगनमा जे काई रजू करवामा आउतु तेने नाट्य साथे बहु नजीक न बीज आ वैदिक यगनमा रहेला होय तेम लागे छे। श्रौत सुत्रों मा महावरती आगनी विदियो वणवी छे। जेमा अद्वर्यू सोम विक्राई, ब्रह्मचारी, पुन्ष चली, वगेरे समवाद कैरीते भजवो, ते अंगी विगतवार वणन आपेलू छे। पुर्वक वादचीत करे। श्रौत सुत्रों मातो कोणे कया समवाद बोलवाना छे, तैनू पन वणन छे। आमा एक रिते जगतनीज कोई घटनानू अनुकरन छे, जने एक प्रकानू नाटक कही शकाई। आम आ रिते संस्कृत नाट्याना बीज श्रौत सुत्रों अने वैदिक अनुस्ठानों मा रहेला छे, एवु केटलाक विद्वानों माने छे। तो केटलाक विद्वानों एवु पन माने छे, के संस्कृत नाट्याना मुल वैदिक संवाद सुक्तों मा रहेला छे। रुगवेद मा अनेक संवाद सुक्तों मले छे, जे वाके यम यमी सं विश्वामित्र नदी सम्वाद, इंद्र व्रुषाकपी सम्वाद, पुरुरवा उर्वशी सम्वाद, सर्मा पणी सम्वाद। आ बदाज सम्वाद सुक्तो पाचल कोई प्राचिन आख्यान जुडाएलू छे। रुगवेद ना विवा सुक्तमा नव दंपति समक्ष पुरंद रियोना नुत्यनो उलेख मले छे। सम्वाद सुक्तो नी जेम नाटक मा पण सम्वाद होय छे, कि जे नाटक नो प्राण मनाई छे। आथी किटलाक विदेशी विद्वानो संस्कुरुत नाट्यना मूळ सम् सुक्तो मा होवानू माने छे। प्रसित जर्मन विद्वान पिशेल संस्कुरुत नाटक नो उद्बव कठ पुतलीना नुत्यमा थी थयो होवानू माने छे। परन्तु आ पुतलीका नुत्यवाज्योता एम लागे छे कि निर्जीव कठ पुतल्योना सामान्य नुत्यमाथी संस्कुरुत नाट्यनो उद्बव थयो एम मानू जरा वधारे पड़तु लागे छे। उत्सवो माथी नाट्योत्पतिनो सिद्धान पन परिवतन समय थता उत्सवो अने नुत्य गान माथी नाटकनी उत्पति थय हवानू डॉक्टर कीथ माने छे। समग्र विश्वमा वसंत्रोदू सौथी वधारे सुखाच्छे। आ समय बद्धीज संस्कारी जातियो उत्सव मनावती होई छे। युरोप मा मे महिनामा एक थामलो मुकीने तेनी आजुबाजुन नुत्य करे छे। परन्तु आ उत्सवोनी उज्योनी माथी संस्कुरु श्राद्ध प्रसंगे तेमनी वीर्तापून जीवन कथाने अभिने साथे रजु करवानी परमपरा माथी संस्कुरुत नाट्यानो उत्बव थायो छे। आपने त्या भजवाती रामलीला अने कृष्ण लीला पन वीर पुझानो जेक प्रकार छे। आ एक प्रकानु टकत छे। एरीते नाटक बजवाना शरू थाया। आरीते तेओ धार्मिक भावना के वीर पुझावाद माथी नाट्यानी उत्पत्ती थाई होवानु माने छे। किटलाक विद्वानो इतिहास काब्यों माथी नाटकनी उत्पत्ती थाई होवानो मत प्रगट करे छे। प आ लोक गायकों ने कुशी लव कहवा मा आवे छे। आ कथा पारायन मा अभी नई उमेराता नाटक ना प्रयोगो शरू थाया हशे। नाटक नी उत्पत्ती विशे नो आजे प्राचिन के परंपरागत मत नाटक नी उत्पत्ती विशे नो अंतिम मत छाया नाटक वाचे। भारत अने थाइलेंड मा पुतलियो ना पडचाया द्वारा नाटक रजु करवानी परंपरा हती। आ नाटकने छाया नाटक कहवामा आवे छे। छाया नाटकनो प्राचिन्तम उल्लेक महा भारत मा थायलो छे। डॉक्टर रीजवे एक अभीप्राय एवोपन रजु करे छे के छाया नाटक मा थी क्रमशन संस्कृत नाटको बजवानो शरु थायू हर छे। मित्रो संस्कृत नाटकनी उत्पत्ती विश्यक मत आपने जोया ए प्रमाणे विविद वादो अने सिद्धान्तो जोता लागे छे। के भरते जे अभीप्राय आप्यो एस विकारवो वधारे सारो छे। संस्कृत नाटको गणा प्राचीन समय थी भचवाता हता अने तैना पूरावा रामायन अने महाभारत मा मले छे। रामायन मा एवो उल्लेक छे के रामना राज्या विश्यक समय नट, नुत्यकनाराव अने घायको हता। ज्यारे महाभारत ना हरीवंश पर्वमा पन नाटक ना उल्लेको मले छे। हरीवंश पर्वमा वणन छे कि क्रुष्णाय वज्रनाब नामना दैत्यने मारी नाखवा, कपट नटनो वेश धारण कर्यो हतो। पचिक्रुष्णाय कवबेर रंभा बिसार नाटक भजविव हतु। नाटक ना वशिकरंथी प्रद्यूम नाय वज्रनाबने मारी नाख्यों। वज्रनाबनी दिकरी पद्मावती प्रद्यूमन साथे परणी। आम नाट्यकला महाभारत समयमा प्रचली थाई चुकी हती। महाभाष्यकार पतन जली एपण कंसवद अने बलीवद साथे संग्राएला नाटकों उल्लेख कर्यों छे। वाच्यायनना कामसुत्रमा पण कहिूं छे। के बहार्थी आवेल नतो नाटक देखाडे। विजे दिवसे कोईने न जोवू है तो महें तानूलै सन्मान पुर्वक जता रहे। पाणी निनी अस्ताद धिहाई मापण नाट्यकला प्रचलीत हवाना प्रमाणों मले छे। संस्कृत नाटक ना उद्बव विशे विस्तार पुर्वक आपने चर्चा करी। हवे आपने संस्कृत नाटकों ना विकास नी रूप रेखा जोईशु। मित्रों संस्कृत नाट्यकला माटे विश्वनाथे साहीत्य दरपण मां रूपक एवो शब्द प्रजज्यू छे। जेना 10 पेटा प्रकारों घणाव्या चे। प्रथम चे नाटक, प्रक्रण, भान, व्यायोग, समवकार, डीम, इहामरूग, अंक, विथी, अने प्रहसन। जे आरे भरत्मुनी नाट्यकलाना अग्यार प्रकारों दर्शावे चे। तेओ आ 10 मां एक नाटी, के जेमा नाटक अने प्रक्रणनू मिश्रण होय चे, तैने उमेरे चे। नाट्यकलाना विवीद प्रकारों स्वतंत्र साहीत्य प्रकार तरीके, कई रीते अस्तित्वमां आव्या हशे, ते नक्की करवू थडु अगरू छे। डक्टर राग्वन ना मतमू जब, प्राचीन समय मा नाट्यकलाना मुख्य बै प्रकारों हता। पैलू छे वीर प्रधान नाटक, औने वीजु छे सामाजिक नाटक। रूपक ना आदस प्रकारों मा थी नाटक, समवकार, डीम, इहाम्रूग अने अंक, ए वीर प्रधान रूपको छे, जियारे प्रक्रण, प्रहसन, बान, विथी, जेवा प्रकारों सामाजिक नाट्य प्रकार छे। नाट्य कलामाटे सामाने रिते नाटक एवो शब्दज आपने वापरिये छे। पन खरेखरतो नाटक ए वीवीद रूपक प्रकारों मानों एक छे। वीर प्रधान नाटको अने सामाजिक नाटको एक साथेज विखसया छे। श्री डॉलर राए माकड नाट्य नाट्य ना विकास नी प्रकरिया समझावता कहे छे। के सव प्रधम एकांकी नाटको रचाया। एकांकी नाटकना पांच प्रकारों मा भाण ए सव थी प्राचिन हतु। विथी मा बे पात्रों हता। विथी मा थी अंक औने भाण मा थी प्रहसन नाट्य प्रकार विक्से। आज प्रकार मा युद्धनी कथावालों प्रकार विक्सी ने वियायोग बन्य। अंक, प्रहसन अने वियायोग मा पात्रों नी संख्या अंगे कोई नियमों न हता। तेथी अंकों नी संख्या वती पात्रों पन उमेराया। परी नामे एक थी वधारे अंकवाला डीम, समवकार अने इहा मुरुग आ त्रों प्रकार ना नाटको अस्तित्वमा आव्या। पची पांच थी दस अंक सुधी नी मरियादा करवा मा आवी, जेती सवती वधारे लोकप्रिय नाट्य प्रकार रचायो, अने प्रकरण पन रचाया। आरीते 10 रूपको नी रचना थाई, जोके सुरेंद्रनाथ दिक्षित एउ माने चे, के सव प्रथम नाटक नी रचना थाई, ए पची बाकीना प्रकारो तैमा थी रचाया चे। जोके नाटक सर्व प्रथम रचायो, इमाने ताने टेको मरतो न थी, केमके जे सर्व प्रथम नाटक त्रिपूर दाह भजवायो, इडीम हतु, जेरे समुद्र मन्थन इस समवकार हतु, आथी समवकार अने डीम ने सौथी प्राचिन मानवा योग्य चे। तेमा थी क्रमे करीने अन्य प्रकार नाटको रचाया हशे, एम मानी शकाय। जेम नाट्य कलाना दस बेदो रुपक ना प्रकारो कहवाय चे, तेम नुत्य बेदो उप रुपक ना नामे उलखाय चे। आनुत्य बेदो मा समवादुनू तत्व उमेराईने नाट्य बेदो कहवाय चे। आ रिते संस्कृत नाटको नो क्रमश्र विकास थयो, एम विद्वानो माने चे। मित्रों संस्कृत नाटकनी जयरे वाद करता हईये। त्यारे सव प्रथम महाकवी कालिदास जयादावे। तो चालों हवे आपने आ पेपनना द्वितिय युनित तरफ प्रयान करीशू। सवती पहला तो आपने महाकवी कालिदास नू जीवन विशे जानवानो प्रयाद न करीए। मित्रो संस्क्रूत साहित्यमा कालिदास माटे कवी कुलगुरू, महाकवी वगेरे जिवा विशेशनों प्रयोजाएचे। तेमना जीवन विशे तेमना ग्रंथो माथी खास माहीती प्राप्त थती नथी। तेथी तेमना जीवन विशे प्रचलित दंत कथाओ पर ज आधार राखवो पडेचे। एक दंत कथामुजब कालिदास जनमे ब्राम्मन हाता। पन बाल्यावस्था माज तेमना मातापितानू मृत्यो थाई गय। आथी आ अनाथ बालक ने एक भरवाड उच्छेर कर्य। जैन विद्वान मेरू तुंगाचारिये कालिदास विशे नोद्यू छे के कालिदास अवंती ना राज्या विक्रमादित्यनो जमाई हतो। विक्रमादित्यने एक कन्या हाती। तैनू नाम हतु प्रियंगु मंजरी। ते खुब भणी गणीने अभिमानी थाई गई। पचि तैनाज गुरू वर रूचीनू पण अपमान करवा लागी। वर रूची ए एक वार एक इवा मुर्खने जोयो। के ते जे डाली पर बैठेलो हतो। तैने ज कापी रहे हतो। वर रूची ए राजकुम्री एक करेल अपमान नो बदलो लेवा तैने छेत्रीने आ मुर्ख साथे पणावी दिती। लगन पची राजकुमारीने साची वातनी जान थताज ॥ूझ तैने आ मुर्खने काढी मोग्यो। पची तैने दुखी थाइने कालीदेवी नी उपास ना करी। कालीदेवी ऐ प्रसन ठाइ typically तैने ग्ण्यान आपय। कालीनी उपास नाथी ग्ण्यानी बन्यों हवाने लिदे आ मुर्खी परवाड कालिदास नामे ओडखायो पिन्यानी थैने पाचो आवयो त्यारे राज कुवरिये तैने पुछियो के हवे तारी वाणीमा कोई विशेशता आवी के नई अस्ती कस्चित वाग विशेश रह त्यारे छवाब रूपे कालिदासे अस्ती पद थी शरुकरीने कुमार संबव कस्चित पद थी शरुकरीने मेग दूत अने वाग शब्द थी शरुकरीने रगू वंशनी रचना करी मित्रो बीजी एक दंत कथा मुझब कालिदास पोताने विद्वान बनावामा कारण रूप जे राजकुवरी हती प्रियंगू मंज़री तैने गुरु बनावी तैने आदर आपफाल लाग्यो त्यारे पतीना आवा अपेक्षा विरुद्ध व्यवहार्थी राजकुवरी दुखी थाई गई अने तैने कालिदास ने शाप आपयो के कालिदास जने प्रेम करशे तेना हाथे तनुम रुत्यु थशे। अवे आग इटना बाद कालिदास वेश्याओना संगमा जीपा लाग्यो। वेश्याओ आज लोक कालिदास पासे पुरो करावयो। अने इनामनी लालच मा कालिदास नुखून करी नाख्य। ते आखोस लोकलाईने राजा पासे गई। त्यारे राजाने खबर पड़ी गई कि आ कालिदास सीवाई विजु कोई न करी शक्या। अने मान पूर्वक तैमनो अगनी संसकार कर्यो। डॉक्टर सतिश चंद्र विद्या भूषण नामना विद्वान चनावे छे। के सीहल द्विप मा मातर नामना स्थडे दक्षिन प्रांत मा किरिंदी नदीने काठे कालिदास ना अगनी संसकानू स्थड आजे पन प्रवास्योंने बतावामा आवे छे। आउप्रांत कालिदास दंडी अने भवबूती जेवा कवियोनी साथेज थाई गयो हवानी पन अनेक वातों घडी काडवामा आवी छे। परंदु आमा कोई एतिहासिक तथ्य मलतू न थी। महा कवी कालिदास ना जन्मस थल विशे पन अनेक मतों संबलाय छे। एक प्रचलीत मत मुजब कालिदास कश्मीरना मत्रोगुप्तना मित्र हता। कालिदास निकृतीमा उगता केसननु सुन्दर वणन छे। जे केवल कश्मीरमाज उगेचे। आकारणे डक्टर भाव दाजी कालिदासने काश्मीरमना वतनी मानेचे। जियारे मेग दोत्त खंड काव्यमा जणाई छे के कालीदास ने उज्जेईनी प्रत्य खुब लगाव हतों। आने आदारे विद्वानों माने छे के उज्जेईन कालीदास नी जन्म भूमी अथवा तो कर्म भूमी होवी छोईए। एफजी पिटर्स्तन नामना विद्वान माने छे के कालीदास विदर्भुमा जन्म भूमी होशे। के कालीदासे आखा भारतनों प्रवास कर्यों हशे। तेमने रुत्वोनी पन लोक जीवन पर असर सुन्दर रितेवाणवी छे। कालीदासनी क्रुतियों पर थी लागे छे के तेमने वेद, व्याकरण, रामायन, महाभारत, पुराण औने अन्य अनेक घ्रंथोनू उंडु ग्ण्यान हतु। तेमने तेमनु जीवन खुब सुक अने भरपुर प्रेम वचे वितावियों हशे। एवु एमनी क्रुतियों ना वणन पर थी लागे छे। मित्रों कालीदासना जीवन विशे माहीती मेलव्या पची, हवे आपने तेमना समय विशे विचारिये। तेमना समय विशे पण विद्वानोय विभिन अभिप्रायो रजू कर्या छे। गद्यकवी बाने राजा हर्श बर्दन के जे इसविशन 666-648 दर्म्यान थाई गया, तेमना विशे हर्श शरीत नामनी आखियाई का लखी छे। जेमा तेमने कालिदास नी प्रशन सा करी चे। सात्मी सदीना उत्राध मा बाने कालिदासनो उल्लेक कर्यो चे। ते पर्थी जणाय चे के कालिदास बान पुर्वे थाई गया हशे। कालिदासे शुंग वंस ना राजवी अगनी मित्रने विश्य बनावी ने नाटक लख्यू जे हवे शुंग वंस इस्विसन पूर्वे नी पहली सदी थी इस्विसन नी पहली सदी दर्म्यान थाई गयो आथी कालिदास ए पूर्वे थाया न थी कालिदास वहलामा वहला इस्विशन पूर्वे पहली सदी थी शरू करीने मोडा मा मोडा पांचमी छठी सदी सुधीमा थाई गया हशे तेमने विक्रमा दित्यना राज़ दर्बाना रत्न कवी मानवामा आवे छे आ उपनाम चंद्रगुप्त बिजा माटे वप्रातु अतु चंद्रगुप्त बिजो चोथी पांचमी सदीमा थाई गयो विक्रमा दित्य उपर्थीच कालिदास दे विक्रम और वश्रियम नाटकना शिर्षक मा विक्रम एवो शब्द लख्यो छे एव पन मानवामा आवे छे विक्रम आदित्य शुंग वंचना राजानु नाम पन होई शके केमके शुंग वंचना राजाना नाममा मित्रशब्द आवे छे पुल्लिंग मित्रशब्दनो अर्थ आदित्य एटले के सूरिय थाई छे आथी शुंग वन्स ना कोई राजाना नाम मा मित्र ने बडले अदित्य लखी विक्रमा अदित्य थाई गई उहाई तेम पण बने आम कालीदास ना समय विशे पुर्व मर्यादा अने उत्तर मर्यादा थी वदारे कईज निश्रीत रिते कही शकाई एम न थी मित्रो कालीदास नू संस्कृत साहित्यमा खुब महत्वनों योगदान छे तेमने कुल साथ कृत्यों नी रचना करी छे जेमा बे महा काव्यो रगुवंश अने कुमार संपव एक खंड काव्य मेग दूत एक रुतू काव्य रुतू संभार तथा त्रों नाटको मालविकागनी मित्रम विक्रमोर वर्षियम अने अभिग्ना शाकुन दलनों समावेश थाई छे तो विद्याथी मित्रों आजे आपने प्रथम वर्ष बिये ना फरज जियात संस्कृत ना प्रथम पेपर ना प्रथम विभाग माथी बै युनिटनों अप्यास कर्यों अहीं आपे स्वाध्याय कार्यना प्रश्णों द्वारा आप आपनी प्रगती चकासी सक्षो आ साथेज स्तंदर्प ग्रण्थोनी यादी पण अहीं आपवामा आवी छे मित्रों आगणना लेक्चर मां हवे पछीना युनिटनों अब्यास आपने करीश्णूं आश्राद छे के आ लेक्चर मां थी आपने घणी माहीती मली हशे आगण पण आवामाहीती सभर लेक्चर साथे मरता रहिए एवी शुबेच्छा साथे विर्मुचु धन्यवाद जैहीं जै बारत